लिखने की जरूरत नहीं है, अभी आप कंसंट्रेट करिए वीडियो पर। हम पूरा जीवन तीन काल में जीते हैं, पूरा लाइफ का जीवन तीन काल में है, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। यहीं से अंग्रेजी spoken का जन्म होता है, यानी पूरा जीवन हम तीन काल में जीते हैं। इसी नाम पर फटाफट जल्दी से लाइक्स करो, five thousand, five thousand likes फटाफट बढ़ाओ, मेरा हौसला, मेरे अंदर आग भरो, क्योंकि आपके अंदर जुनून तभी आएगा जब लाइक्स होगा। सारे बच्चे जितने लोग हैं हिंदुस्तान के, सब में क्रांति फैलना चाहिए और हर लोगों में ये बात जानी चाहिए। सब्सक्राइब नहीं किया तो भी फिलहाल करो, क्योंकि पांचों चैनल पे आ रहा हूं आग लगाने के लिए आपके लिए। हमने क्या कहा, पूरा जीवन तीन काल में जीते हैं, प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर। ये प्रेजेंट और फ्यूचर है, और ये तीनों को बताने के लिए ध्यान देना लैंग्वेज का यूज करते हैं। ये तीनों को, प्रेजेंट हो, पास्ट हो, फ्यूचर हो, ये तीनों को जब हम कहना चाहते हैं, तो तीनों को बताना चाहते हैं तो हम लैंग्वेज का यूज करते हैं। यानी पास्ट की बातें करनी है, प्रेजेंट की बातें करनी है, फ्यूचर की बातें करनी है। आप बताओ आपके लाइफ में ये तीन के सिवा चौथा कोई काल है क्या? ये तीन के सिवा चौथा कोई जीवन है क्या आपके लाइफ में? नहीं ना। यानी यही तीन जो है आप पूरे लाइफ पूरा एक्सप्लेन करूंगा, पूरा जीवन, पूरा आज का क्लास पूरा का पूरा खतरनाक क्लास होने वाला है, इसलिए माइंड it, like बढ़ाते रहो बेटा, फाइव थाउजेंड जल्दी करना है। तो हमने कहा प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर, और इसके कितने स्टेप्स हैं? आठ स्टेप। यानी अगर ये आठ स्टेप आपने सीख लिया तो अंग्रेजी चुटकियों में अंग्रेजी आपके लिए पानी हो जाएगा। मात्र एट स्टेप्स हैं। वो एट स्टेप है क्या, एक एक का डिस्कशन होगा, फिर समझिए। तो प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर, ये टेंस सबको पता है, मुझे पता है। हमने कहा तीनों बताने के लैंग्वेज का इस्तेमाल करते हैं और लैंग्वेज का यूज करते हैं, यानी वही लैंग्वेज जो है, वही लैंग्वेज में आठ स्टेप हैं। एट स्टेप में पूरा पूरा का पूरा जो है पूरा इंग्लिश समाप्त हो जाएगा। कोई अंग्रेजी का बुक नहीं, इनोवेटिव आइडियाज, कोई परंपरागत नहीं, कोई किताब सिताब नहीं पढ़ना है। सारे किताब को साइड करो, सारे Books को साइड करो, कोई किताब सा, सारी किताब फाड़ के फेंको, बस एक किताब वोकैबुलरी का पढ़ना जो मैं आपको दूंगा। यहां पर हमने कहा जो एट स्टेप्स हैं, ये एट स्टेप्स हैं क्या सर? वही एट स्टेप्स हम लोगों को पढ़ना है। वो एट स्टेप्स हैं क्या, वही एक एक कर पढ़ना है। तो फटाफट देखते हैं एट स्टेप्स क्या है। सबसे देखिए, सबसे पहला चीज है क्वालिटी। आप जब भी अंग्रेजी बोलने का प्रयास करते हो, लिखने का प्रयास करते हो, सोचते हो, तो सबसे पहले क्वालिटी पर सोचते हो। क्वालिटी क्या है बता, एक एक पार्ट, एक एक कर पूरा क्लास चलेगा। पेशेंस, पेशेंस रखना है। क्वालिटी, सबसे पहले हम क्वालिटी की बात करते हैं, यानी हर चीज में क्वालिटी होता है। आप, हमने क्या कहा, तीन काल, प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर। तो प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर ये तीन है, इसी में पूरा जीवन जीते हैं हम लोग। ये टेंस की बात मैं नहीं कर रहा, ध्यान देना, गॉट it my point. मैं टेंस की बात नहीं कर रहा, तीन टेंस होते हैं, प्रेजेंट टेंस, पास्ट, ये टेंस की बात नहीं। पूरा लाइफ जो है व्यक्ति का तीन ही काल में। आप अभी बात कर रहे होंगे, कल की बात कर रहे होंगे, कल की बात करेंगे, यानी आप अभी नहीं जीते, आप हमेशा पास्ट का रोना, फ्यूचर का प्लान, और प्रेजेंट में कौन है भैया? प्रेजेंट में कोई नहीं होता।
तो हर चीज में क्वालिटी, और क्वालिटी भी कैसा होगा, प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर है। कम ऑन, ध्यान देना, इसको एक्सप्लेन करूंगा मैं। तो हर चीज में क्वालिटी, क्वालिटी भी क्या होगा, प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर। कॉम्प्लेशन यानी जो काम होगा उसकी हैबिट होगी। क्वालिटी के बाद क्या होगा, हैबिट होगा। क्या होगा, हैबिट होगा। और हैबिट के बाद क्या होगा, कॉम्प्लेशन। यानी एक चीज लेंगे और एक के साथ पूरा एक्सप्लेन करेंगे तब जाके मामला क्लियर होगा। तो जल्दी से सारे बच्चों को बुलाओ, लाइक्स करो जल्दी से। 5000 मेरे अंदर आग नहीं लगी अभी, जब तक 5000 लाइक्स नहीं होगा आग नहीं लगेगा। लाइक्स करो फटाफट से, फटाफट फटाफट दिमाग लगाओ। तो क्या कहा, quality, habit, completion, hypothetical, emphatic, possession, modals, और यह क्या कहा, ऑब्जर्वेशन। ये आठ कॉन्सेप्ट अगर मैंने आपको सिखा दिया, ये आठ कॉन्सेप्ट अगर आपको आ गया तो फिर अंग्रेजी को आप मसल दोगे। ये आठ कॉन्सेप्ट अगर आ गया ना तो अंग्रेजी को चुटकियों में खत्म कर दोगे, चुटकियों में समाप्त हो जाएगा और आपके दिमाग में फिट कर दूंगा ये आठों पॉइंट। तो फिर से आप पूछोगे सर क्वालिटी क्या होता है, पूछोगे सर कॉम्प्लेशन क्या होता है, इंफेटिक क्या होता है, हैबिट क्या होता है, हाइपोथेटिकल क्या होता है, पोजेशन क्या होता है, ऑब्जर्वेशन क्या होता है, इंफेटिक क्या, मॉडल्स क्या। तो एक एक पार्ट यहां पे हम लोगों को लेकर के चलना पड़ेगा अंग्रेजी में, तब आप समझ पाएंगे। यानी कि पूरे काल को, पूरे अंग्रेजी को इस आठ भाग में दिया। यह बुकिश नहीं है बेटा, किताब के द्वारा पढ़ोगे काम नहीं चलेगा, इसलिए बुक को करिए साइड, ठीक है। अब जो जैसा कह रहा हूं वैसा सीखने का प्रयास करिए और जानने का प्रयास करिए। तो हम लोग बात करें क्वालिटी का, यानी कि जब आप तीन की बात करते हो, देखो राजगुप्ता, देखिए राजगुप्ता, हाँ ठीक है, बहुत बढ़िया सर। आप सबसे पहले मैं आप जानना चाहता हूं कि सारे बच्चे समझ पा रहे हैं नहीं समझ पा रहे हैं, मेरी बात को समझ रहे हैं तो समझ रहे हैं तो एक बार ठहर करके लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिए, तब मैं आगे बढ़ता हूं। क्योंकि लाइक 5000 टारगेट दिया हूं आपको लाइक्स करने का, क्योंकि एक एक पार्ट हम लोगों को डिटेल करना है और लाइक्स करने से Dharmendra Sir के अंदर ज्वाला भड़कती है और पूरे लोग देखते हैं उसको, ताकि पता चले कितने बच्चे पढ़ रहे हैं, सपोर्ट कर रहे हैं। तो हर व्यक्ति बच्चे का सपोर्ट होना बहुत जरूरी है, सपोर्ट नहीं होगा तो काम आगे नहीं बढ़ेगा और उसे पता चलना चाहिए कि ये इतने बच्चे Dharmendra Sir के साथ हैं और प्रतिदिन पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो आपको कंटिन्यू अपना काम करते रहना है, क्योंकि आपका साथ मेरा साथ दोनों का साथ होगा तभी हम आगे बेहतर काम कर पाएंगे, ठीक है। तो एक बार ठहर करके सारे बच्चे एक बार 37 जो है, अ, 3700 देख रहे हैं और लाइक्स कितना है 32 होना चाहिए 5000, 5000, तभी काम आगे बढ़ेगा बेटा। फटाफट जल्दी से चलो। राम कुमार बहुत बढ़िया, सोनम कुमार, शिवम कुमार, शिवम कुमार, सब देख पा रहे हो, सब लोग समझ पा रहे हैं, गुड। अर्चना, दयाल, सोनम, अबू कुमार, सब समझ पा रहे हो सब लोग, किसी को प्रॉब्लम तो नहीं है? बहुत सुंदर, किसी को दिक्कत नहीं है कंप्लीटली। अब देखते हैं एक एक करके, एक एक पॉइंट समझते हैं और एक एक पॉइंट को जानने का प्रयास करते हैं, एक एक कॉन्सेप्ट को जानने का प्रयास करते हैं, जल्दी से समझने का प्रयास करते हैं। अब देखो गौर से एक एक पॉइंट पाते हैं। सबसे पहले बात करें क्वालिटी का, हैबिट का, कॉम्प्लेशन का, हाइपोथेटिकल का। अब जब हम क्वालिटी की बात करते हैं बेटा, किसी भी चीज का जो क्वालिटी होता है, समझना गौर से, एक एक कर समझाता हूं।
कि जैसे आप व्यक्ति हो तो हर चीज का तीन, प्रेजेंट, पास्ट, फ्यूचर। क्वालिटी होता क्या है, क्वालिटी क्या है? जैसे मैं आपको पढ़ा रहा हूं तो दुनिया का हर चीज क्वालिटी है, दुनिया का हर चीज। जैसे I am a teacher, you are a student, he is a teacher, Sita is a beautiful girl, Shalu is a beautiful, तो क्या है, क्वालिटी है। यानी कि आपको बोलना क्या आना चाहिए, क्वालिटी। यानी आठ स्टेप आपको बोलना है। अगर ये एट स्टेप्स आपने सीख लिए तो आज अंग्रेजी आपको आ जाएगा। इस एट स्टेप्स में आज आपको अंग्रेजी आ जाएगा। कैसे आ जाएगा? तो सबसे पहले क्वालिटी, एक कॉमन सा एग्जाम्पल लेते हैं। हमने सिंपल सा लिया एग्जाम्पल और समझना आपको, यू आर अ स्टूडेंट। आप कुछ भी ले सकते हो, कुछ भी जो मन का एग्जाम्पल ले सकते हो। हमने कॉमन एग्जाम्पल लिया, you are a student, right, सबको दिख रहा है यू आर अ स्टूडेंट। अब समझिए कि वह जो स्टूडेंट होगा, स्टूडेंट होगा उसका कोई ना कोई हैबिट होगा। ध्यान देना, एक ही सेंटेंस है जो आठों में घूमेगा, एक ही सेंटेंस है जो कहां घूमेगा, आठों में घूमेगा। यू से ले सकते हो, इसको छह लेना, आई से ले सकते हो, I am a teacher, कुछ भी ले सकते हो। आई से लो, यू से लो, ही से, कुछ भी। हर सेंटेंस का पहला बताऊंगा छह बनाना अलग और यहां आठ अलग। यानी कि एक सेंटेंस को अगर छह और आठ बोल देते हो तो आपका अंग्रेजी क्या होगा, स्ट्रांग हो जाएगा। अंग्रेजी क्या हो जाएगा, स्ट्रांग हो जाएगा। तो क्या कहा हमने, तो क्वालिटी क्या होगा, यू आर ए स्टूडेंट या I am a teacher. और उसका हैबिट क्या होगा, तो टीचर का हैबिट क्या है, पढ़ाना। स्टूडेंट हो तो हैबिट क्या होगा, पढ़ना, स्कूल जाना, खेलना, ये आपका क्या होगा, हैबिट हो गया। तो जैसे मान लो आप बोलते हो कि you go to school daily, ये क्या हो गया भाई, हैबिट हो गया। You go to school daily, या फिर क्या बोलते हो, you get up at five o'clock in the morning, I am a teacher, I get up six o'clock in the morning. तो आप जो भी आपकी आदत है, जो आपका हैबिचुअल है, ध्यान देना, जो आपका क्वालिटी है, क्वालिटी क्या बोला, Shalu is a beautiful girl, Shalu is a lovely girl, Shalu is an intelligent girl, ये क्वालिटी हो गया। Shalu gets up at six o'clock, तो शालू की हैबिट क्या है कि वो छह बजे सुबह उठती है। I get up at six o'clock, ये क्या है, आदत हो गया। अब आदत क्या है, कॉम्प्लेसन, जो काम आप कंप्लीट करते हो, कंप्लेसन यानी हैबिट। ध्यान देना क्या होता है, क्वालिटी यहाँ पे बीइंग वर्ब, हैबिट क्या है भाई, तो हैबिट हो गया आपका क्या, जो आप काम करते हो, कॉम्प्लेस जो भी आप एक्शन करते हो वह क्या हुआ, हैबिट हो गया। कॉम्प्लेसन का मतलब फिनिश्ड, क्या हुआ, फिनिश्ड, यानी जो काम आप फिनिश्ड कर देते हो, जो काम आपको समाप्त हो जाता, यानी आपने फिनिश्ड किया कि I have done this work, बात समझ पा रहे हो? उसके बाद क्या कहा? हाइपोथेटिकल। हाइपोथेटिकल कल्पना करते हो कि काश मैं तुम्हारी जगह होता, काश वह मेरी जगह होता, वह होता तो ऐसा होता, सब पढ़ाऊंगा डिटेल एक एक करके सब पढ़ाऊंगा। पहले बता दूं ये सब है क्या चीज, ये सब डिटेल एक एक क्लास चलना है, यानी 1 2 3 4 5 6 7 8, यानी 8 क्लासेज होने हैं आपका। तो 8 क्लासेज में पूरा पार्ट होना है, हर चीज होना है, इसलिए पेशेंसली सुनना है। तो हमने कहा हाइपोथेटिकल। हाइपोथेटिकल का मतलब होता है परिकल्पना, जो आप कल्पना करते हो, जो आप कल्पना बनाते हो उसे कहते हैं hypothetical. If I were king, if I were a king, बस समझ पा रहे हो ना, यदि मैं राजा होता, बस समझ पा रहे हो। If I were you I could not say so, तो यदि मैं, यदि मैं तुम्हारी जगह होता तो ऐसा नहीं कहता। तो यहां पे क्या हो गया? परिकल्पना हो गया। जहां पे आप हाइपोथेटिकल है, कल्पना करते हैं, तो कल्पना वाले वाक्य को हम क्या बोलते हैं? हाइपोथेटिकल। इंफेटिक, इंफेटिक कहते हैं जब किसी चीज को जोरदार बनाते हो, किसी चीज पर प्रेशर डालते हो, इंफेटिक है, जोरदार है, है ना। मैं पढ़ता तो हूं, आई डू रीड, तुम पढ़ते तो हो, यू डू रीड, बात समझ पा रहे हो, तुम पढ़ते तो हो, यू डू रीड, वह पढ़ती तो है, शी डज रीड, वह खाता तो है, ही डज इट। इंफेटिक यानी कि एक सेंटेंस में 8 तरह के एक्शन आना चाहिए। पोजेशन, पोजेशन क्या है? अधिकार। पोजेशन है my, our, your, his, her, पिछले क्लास में पढ़ा था। तो my, our, your, his, her क्या है? पोजेशन है। तो पोजेशन वाले सेंटेंस को हम क्या करते हैं भाई? फटाफट एक बार लाइक करो, मेरे अंदर ज्वाला नहीं भड़क रहा जल्दी से, जब तक 5 नहीं पूरेगा आग नहीं लगेगा। तो 5 जब तक पूरा को फटाफट रुक करके 5 फैलाओ ताकि मेरे अंदर ज्वाला भड़क सके। तो हमने क्या कहा? पोजेशन। पोजेशन क्या है भाई? तो माई है, आवर है, योर है, हीज है, हर है, देयर है, क्या भाई? पोजेशन है। जैसे this is my pen, this is your pen, this is his pen, this is her pen, this is their pen, तो क्या भाई? पोजेशन। तो पोजेशन वाले वाक्य बोलने की तरह के क्षेत्र के, जस्ट अभी आऊंगा, जस्ट वेट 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 करो। मॉडल्स, मॉडल सबको पता है कितने होते हैं? 10। Will, shall, would, could, shall, should, may, might, must and ought to, these are the modals. तो मॉडल्स ही पूरा का पूरा पढ़ना हम लोगों को है। ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वेशन प्योर इंटरव्यू की बात हो गई, यानी कि आप किसी भी चीज को ऑब्जर्व करते हो कि भाई ये है क्या, ये पेन है तो क्यों है, ये टेबल है तो क्यों है, ये चश्मा है तो कैसे है, यानी किसी भी चीज को ऑब्जर्व करते हैं। यही 8 पार्ट में हम लोग अपने लाइफ में जीते हैं और यही 8 पार्ट को स्पीकिंग में यूज करते हैं। इसको तरीके का समझना है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन है जो आप सम-, समझा दूंगा, समझ में आ जाएगा। एक एक पार्ट पे काम करेंगे तब मामला खुल करके आएगा। तो एक एक पार्ट देखने के लिए देखिए, फिर आप देखते हैं गौर से। देखिए हमने बात करा क्वालिटी का, एक एक पार्ट। आज बात कहां करें हम? सिर्फ क्वालिटी। पहला पॉइंट लिया हूं, 8 पॉइंट में पहला पॉइंट क्या है? क्वालिटी।
पहला पॉइंट लिया हमने क्वालिटी की बात करा, फर्स्ट पॉइंट, मैं कुछ पढ़ा नहीं रहा। सबसे पहला चीज है स्पीकिंग क्लास में जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं, यहां पे आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना है। तीन दिन हमने क्या करा, आपको वोकैब भी दिया, काम भी कराया। आज मैं स्ट्रक्चर के साथ साथ आपको अंदर की बात बता रहा हूं कि स्पीकिंग के लिए कैसे सीखना होगा। तो सबसे बड़ी बात हमने क्या कहा, क्वालिटी। क्वालिटी सबसे पहला पॉइंट, समझने का प्रयास करो, आप रटने का प्रयास मत करो। तो क्वालिटी का मतलब है बीइंग वर्ब, ध्यान देना, क्वालिटी का मतलब होता है बीइंग वर्ब, यानी बीइंग वर्ब का प्रयोग करना, बीइंग। अब प्रश्न उठता है बीइंग है क्या, तो बीइंग का मतलब है इज, एम, आर. क्वालिटी का बीइंग का मतलब है वाज वर, ध्यान इस बात को, बीइंग का मतलब है इज एम आर और बीइंग का मतलब है वाज वर। बीइंग का मतलब is am are was were. Present past और फ्यूचर की बात करें तो will be, will be या शैल बी, will be या शैल बी, यानी कि यहां पे दो बातें हो गई। अब देखिए present is am are, past was were, future will be और शैल बी, यही बात ऊपर लिखा हुआ है, वही बात ऊपर लिखा हुआ है, यही बात ऊपर लिखा हुआ है कि क्वालिटी का मतलब बीइंग, बीइंग का मतलब होना और होना इज अ क्वालिटी। बस समझ पा रहे हैं आप सब लोग? बीइंग का मतलब होना, होना का मतलब क्वालिटी, यानी कि आप क्या हो, आप टीचर हो, डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, क्या हो आप, आप बैंक पीओ हो, डीएम हो, सीएम हो, पीएम हो, क्या हो, इट इज योर क्वालिटी. यानी आपके अंदर जो चीज है, आप इंटेलिजेंट हो, कुछ भी हो, वही क्वालिटी है। और क्वालिटी क्या है भाई? बीइंग वर्ब। बीइंग का मतलब होना, यानी आप जो हो वही क्वालिटी है। Are you getting my point? आप जो हो वही क्वालिटी है। बोलो, समझ में सबको आ रहा है? थोड़ा सा मुझे लग रहा है कॉम्प्लिकेशन है, लेकिन समझने का प्रयास करना है। मनीष कुमार बोल, जल्दी से फटाफट बोलते ही। मनीष कुमार समझ में आ रहा है सबको? किसी बच्चे को दिक्कत है मुझे बताइए, मैं और इजी करूंगा इसको। He will be a student, बहुत सुंदर, आप जवाब भी दे रहे हैं। Good evening sir, sir please मेरे एक बार नाम अबू, अबू तलहे, अबू तलहे, क्या दिक्कत है बेटा बोलो। अबू तलहे, अबू तलहे लाइक किया तुमने फटाफट जल्दी से, बहुत बढ़िया। मेरे अंदर बहुत सीख है, अब ज्वाला भड़क रहा है धीरे धीरे। शालू कुशवाहा, यस सर, बहुत बढ़िया। गी सबले, बहुत सुंदर। Good evening sir, good evening, please please please, आ गया मैं थोड़ा उधर। मिली आनंद, सबको सबको एक बार देखना है क्वालिटी। यस यस, बहुत सुंदर, यस, हाँ हाँ हाँ, अल्क, जी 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 फ्रेश जी सर, आ, मेरे के देखते हैं sir, yes sir. Dasharath, Dasharath Kumar, Sanjeev Kumar, Lovely, Lovely Kumari, बहुत बढ़िया। सारे बच्चे कल वाले आ गए सारे। संजीत कौर, संजीत कौर सर प्रेजेंट दोबारा बताइए। अच्छा प्रेजेंट दोबारा बताऊं, अभी बताता हूं, जस्ट प्रेजेंट दोबारा बताता हूं आपको। जितेंद्र शर्मा, जहां भी डाउट आप पूछिए, हम लोग spoken का बैच कर रहे हैं, एक बार ध्यान देना।
आपको जहां कहीं भी प्रॉब्लम होगा ना तो आपको मैं एक डाउट नंबर भी दूंगा जस्ट, और डाउट नंबर दूंगा, जहां कहीं भी आपको प्रॉब्लम होगा ना तो आप डाउट भी पूछना हमसे, और जहां कहीं दिक्कत होगा वो भी पढ़ाऊंगा। हर दिन लाइव आ रहा हूं रात को 9 बजे, कॉपी कलम लेके बैठ जाइएगा, इस क्लास को दोबारा तिबारा एक बार फिर से देखिएगा, जहां कहीं भी दिक्कत होगा आपको प्रॉब्लम होने नहीं दूंगा। मैं सिखाने के लिए आया हूं, लगातार 10 दिन का स्लॉट है, एक बार मन को मार के पढ़ लीजिए, दोबारा पढ़ लीजिए, तिबारा पढ़ लीजिए, लेकिन छोड़िए मत, क्योंकि ये क्लास अगर छोड़ेंगे ना तो ये जिंदगी का सवाल है। हम लोग बड़े मेहनत से आपके लिए बनाता हूँ, काम करता हूँ, ताकि आपका क्लास छूटे नहीं। एक एक बच्चों के लिए मेहनत करता हूँ। आज ही हमने दसियों स्टूडेंट से बात किया और एक एक बच्चे के लिए मैं मेहनत करने का प्रयास कर रहा हूँ। इसलिए क्लास मत छोड़ो मेरे दोस्त, आपके लिए प्रयास करता हूँ मैं, ताकि हर एक बच्चा सीख पाए, हिंदुस्तान का कोई बच्चा बिना सीख न रह पाए। आप, आप सब में से ही बच्चे कहने वाले थे कि सर आप लाइव आ रहे हैं, कल आएंगे कि नहीं आएंगे, सर ऐसे बोल रहे हैं, आपको यकीन हो गया ना कि सर रोज आ रहे हैं। और रोज ही नहीं, मैं सुबह शाम भी सारे चैनल पे आऊंगा और वहां भी सिखाने का प्रयास करूंगा। इसलिए आपको जरा सा नहीं सोचना सर कब आएंगे। आप 9 बजे तो रात में तो फिक्स हो गया, वो अलग केस है, किसी दिन लाइट की समस्या हो, नेट की समस्या हो, वो अलग केस है। लेकिन मेरे दोस्त, ये dharmendra sir का वादा है, आऊंगा जरूर, सिखाऊंगा जरूर। आज का क्लास जो मैं आपको दे रहा हूं वो प्रॉमिस नहीं, वादा कर रहा हूं। एक एक पार्ट थोड़ा सा स्लो भी पढ़ाता हूं आराम से, ताकि आप समझ लो। एक्चुअली क्या है ना, क्वालिटी की बात देखो क्या है धर्मेश, क्या है ना, अजय कुमार, साबुल कुमार, क्या है बेटा समझाऊं आपको, आ, कहाँ गए सब, नरेंद्र कुमार, ठीक है ठीक है नरेंद्र, ठीक है, जल्दी से फटाफट। Abdul Kumar sir like DSL पहला आ, मेरा है, अच्छा पहला लाइक उनका है। आप सारे बच्चे भी एक बार लाइक कर दीजिए, कह रहे हैं पहला लाइक मेरा है सर, तो सारे बच्चे एक बार लाइक करके 5000 देखते हैं कौन पूरा करता है। 5000 का लक्ष्य करना है, पचास हजार, 5000 में कौन बच्चा आता है, फटाफट देखते हैं गौर से कौन बच्चे का 5000 जा रहा है। ठीक है, गॉड ब्लेस, 46 हो गया, जल्दी से 5000 लाइक पे कौन जा रहा है और व्यूज 5000 कौन शेयर कर रहा है, फैला रहा है, मैं देखना चाहता हूं आज एक बच्चों का कौन 5000 में आता है। बहुत बढ़िया सर्वेश, ठीक है ठीक है, एक बार फिर मैं पढ़ाने का प्रयास करता हूं जल्दी से। सौरभ कुमार, आज देखना है आप में से कितने बच्चे 5000 फैला रहे हैं और फटाफट मेरे साथ जुड़ करके इस 5000 को क्रॉस करते हैं। आज का लक्ष्य है 5000 जल्दी से क्रॉस करना फटाफट। यस हो गया लक्ष्य पूरा, जल्दी से हो गया, 46 हो गया, पूरा हो जाएगा, जल्दी से आ जाते हैं। क्वालिटी की बात हमने करा था आपके सामने, हो गया सारे लोग। जितेंद्र कुमार आ जाऊं फिर से एक बार जोश आ गया। जितेंद्र कुमार, सोनी को, सोनी कृष्णा, सोनी कृष्णा, शुभम, डीएसडी मोटिवेशनल, साधु सोनी, अबू कुमार, बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया। तो आज देखना है आप लोगों में से कितने बच्चे जल्दी से 5000 लाइक करते हैं। उनका नाम पहले पढ़ता हूं मैं, रंजीत साहनी, रंजीत साहनी, राजू कुमारी, बहुत बढ़िया, God bless you, God bless you Ranjit Sahni sir. English PDF लेते आए, पीडीएफ मिलेगा आपको Krantikari English ऐप पे बेटा, पीडीएफ मिलेगा Krantikari English ऐप पे। 5000, गॉड ब्लेस, बहुत सुंदर, क्लैपिंग क्लैपिंग क्लैपिंग। 5000 करने वाले बच्चे, सारे बच्चों के लिए क्लैपिंग कर रहा हूं मैं।
सारे बच्चों के जिन्होंने पाँच हज़ार पूरा कर दिया, सारे बच्चों के लिए बहुत सारा क्लैपिंग, ढेर सारा प्यार, तहे दिल से प्यार। अब देखो कैसे आग लगाता हूं, अब देखो कैसे तूफान फैलाता हूं, देखो एक से एक कौन से फैलाता हूं। यानी आप हर दिन पांच हज़ार का लक्ष्य पूरा कर रहे हो मेरा, यानी हर बच्चों के लिए सलाम है, सलाम है। ईश्वर से उनके लिए दुआ है कि जल्द से जल्द सफल हो। जी जो बच्चे इस तरह से पढ़ रहे हैं, सारे बच्चे सफल होंगे, ये मेरा वादा है। और सारे बच्चों के लिए मैं काम कर रहा हूं, सारे बच्चे के लिए क्लैपिंग है और सारे बच्चों के लिए दिल से आशीर्वाद है, ताकि वो जिंदगी में जहां भी जाएं सफल होकर रहें, कोई उन्हें रोक ना पाए, कोई उन्हें टोक ना पाए, और सफल होने से कोई उन्हें पीछे न कर पाए। हर व्यक्ति यानी रख तू राह पर दो चार ही कदम, मगर जरा तबीयत से, रख तू राह पर दो चार ही कदम, मगर जरा तबीयत से, कि मंजिल खुद ब खुद चलकर तेरे पास आएगी। अरे हालात का रोना रोने वाले मत भूल कि तेरी तदबीर ही तेरी तकदीर बदल पाएगी। यानी आपको हारना नहीं है, दो चार ही कदम चलना है, लेकिन ऐसा चलना है कि भूकंप आ जाए। आपको दो चार ही कदम चलने हैं, रख तू राह पर दो चार ही कदम, मगर जरा तबीयत से। दो चार ही कदम चलना है, लेकिन ऐसे चलना है कि तबीयत खुश हो जाए। मंजिल खुद ब खुद चलकर तेरे पास आएगी। जिस चीज को चाहते हो ना, वो चीज आपके पास खुद चलकर आएगी। हालात का रोना नहीं रोना है, हालात का रोना नहीं रोना है, जो चाहेंगे उसे छीन लेंगे, वो प्राप्त हो जाएगा। आंखों में वो ज्योति, वो ज्वाला चाहिए, आंखों में वो आग चाहिए, और आप सबों के अंदर आंखों में वो तेज है, वो ज्वाला है। क्योंकि एक साथ अभी पांच हजार बच्चे बैठ के पढ़ रहे हैं, ये मेरे लिए बहुत फक्र की बात है। और आपको भी मजा आ रहा होगा कि Dharmendra Sir के साथ, dsl के साथ पूरे हिंदुस्तान के पांच हजार बच्चे पढ़ रहे हैं, और यहाँ पे पांच हजार बच्चों ने लाइक किया, और अभी 54 जो है यहाँ पे हो गया, सारे बच्चे कंटिन्यू क्लास कर रहे हैं। God bless you, God bless you. वापस आते हैं एक बार तूफान के साथ। हमने कहा क्वालिटी की बात, क्वालिटी इस दुनिया में हर चीज है, और क्वालिटी किसको कहते हैं, तो ध्यान दें बेटा, आज की बात समझ लो, क्वालिटी कहते हैं बीइंग वर्ब को, जो होने वाला वर्ब है, यानी जो होएगा ना वही क्वालिटी है। हमने यहाँ पे बीइंग वर्ब कहा, is am are article noun adjective. ध्यान देना, is M R के बाद आर्टिकल का प्रयोग तभी करना जब नाउन होगा, जब एडजेक्टिव होगा ना तो आर्टिकल का प्रयोग नहीं करना। Subject plus was were plus article noun adjective, यहां पे सेम केस आर्टिकल तब आना जब नाउन होगा, will be shall be article तब होगा जब नाउन होगा, एडजेक्टिव के साथ आर्टिकल प्रयोग नहीं करना। यानी प्रेजेंट पास्ट और फ्यूचर मैं क्वालिटी की बात करा, यानी क्वालिटी भी आपको कितने, तीन, प्रेजेंट पास्ट और फ्यूचर। आगे बढ़ते हैं फटाफट जल्दी से, एक एक पार्ट लिखा हुआ है। अब देखो क्वालिटी बीइंग लिया हमने वर्ब, और बीइंग के लिए प्रेजेंट की बात हमने करा, और प्रेजेंट में is am are article noun adjective. Example देखिए, गीता इज अ ब्यूटीफुल, समझना क्या स्टेप दे रहा हूं, कितना बढ़िया स्टेप।
एक सेंटेंस को छह तरीके से बोलना है मेरे दोस्त, समझना कैसे बोलना है। हमने इसे एक एग्जांपल दे रहा हूं। हमने बोला I am a teacher, I am not a teacher, I am I teacher, I am I not a teacher, why am I teacher, why am not a teacher, right my point. यहां बोलना है, हमने बोला Geeta is a beautiful girl, Geeta is not a beautiful girl, is Geeta a beautiful girl, isn't Geeta a beautiful girl, why is Geeta a beautiful girl, why isn't Geeta beautiful. यानी कि यहां पे चार दिया हूं फिलहाल के लिए, आपको टोटल छह चाहिए। कितना चाहिए? छह चाहिए, यानी सेंटेंस आपको छह चाहिए। तो हमने यहां बात करा तो Geeta is a beautiful girl, a article girl के लिए आया है, गीता इज नॉट, यानी प्रेजेंट क्वालिटी की बात करें तो एक सेंटेंस को छह तरीके से बोलना आपको आना चाहिए। एक सेंटेंस को छह तरीके से बोलना आना चाहिए। यानी कि आप जैसे प्रेजेंट की बात बोलते हो, कॉमन एग्जांपल, जैसे आपने कहा I go, I don't go, do I go, don't I go, why do I go, why don't I go. यानी कि जब तक ट्विस्ट, ये जो टंग ट्विस्टर नहीं होगा ना, टिप ऑफ द टंग जब तक नहीं आएगा ना, तब तक अंग्रेजी में समस्याएं बनी रहेगी, सब समस्याएं बनी रहेगी। बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया, God bless you, God bless you, बहुत बढ़िया। तो यहां पे क्या है, टंग टू, यहां पे फटाफट जितना आपको बोलना, स्ट्रक्चर एक प्रेजेंट आ गया, क्वालिटी आ गया, उसको छह बना देना, फटाफट फटाफट छह बना देना है। हमने बोला I went there, I didn't go there, did I go there, didn't I go there, why did I go there, why didn't I go there. फटाफट फटाफट आंख बंद करना, छह निकलना चाहिए। यानी पॉजिटिव, नेगेटिव, इंटेरोगेटिव, बात समझ पा रहे हो, डब्ल्यू एच फैमिली। तो जितना छह स्ट्रक्चर बोल पाओगे उतना ज्यादा आपका इंग्लिश क्या होगा, स्ट्रांग होगा। यानी कि हमने वही लिया है, being verb, is am are, article, noun, adjective, और उसी को बोलने का प्रयास किया है, सेम कॉन्सेप्ट को लिया है, सेम दिया हाँ वाज वेर को लिया, you were a good boy, you weren't a good boy, were you a good boy, same चीज लिया ही से, he is a good student, है ना। अब इसको छह, यानी इसका छह बनाना, इसका छह, इसका छह, इसका छह, इसका छह, यानी कि आप जब घर में बैठोगे तो खाली नहीं बैठना है, एक सेंटेंस का छह बनाना है, एक सेंटेंस का छह बनाना है, तब आप बेहतर बोल पाओगे, तब आप बेहतर कर। जैसे हमने कहा Salu is a clever girl, Salu is not a clever girl, is Salu a clever, बात समझ पा रहे हो सब लोग, सीख पा रहे हो सब लोग। तो आपको दे रहा हूं स्ट्रक्चर, इसके लिए क्या है कि टेंस का बेसिक क्लास आना चाहिए। मेरे दोस्त सीख पा रहे हैं सब लोग, सब लोग सीख पा रहे हैं, एक बच्चा सीख पा रहा है, सीख पा रहा हो सब लोग, मैं जो कह रहा हूं, कन्हैया, कन्हैया कुमार सीख रहे हो सब लोग, सारे बच्चे सीख पा रहे हैं। राजकुमार, मैं, मैं समझ पा रहा हूं कि आप सबों को अंदर से सालू सीख रही है। Abu Katanda good evening sir, please sir please, मेरा भी अबू, अबू कटाडा, अबू कटाडा सीख पा रहे हो बेटा? विनोद सिंह कुशवाहा, विनोद सिंह कुशवाहा कहाँ सीख पा रहे हैं सब लोग? मैं जो बोल रहा हूं मुझे लग रहा है कि आपको टेंस बेंस का ज्ञान है, थोड़ा बहुत ही टेंस पढ़ाना पड़ेगा। जल्दी बताओ मुझे, टेंस का ज्ञान है सबके पास? थोड़ा बहुत अंग्रेजी का ज्ञान है? हाँ, टेंस का ज्ञान है तुम लोगों को जी? बाबू कुशवाहा जवाब दीजिए। चलिए ठीक है, टेंस का ज्ञान आप सबों को है। तो यहाँ देखिए छह बनाना आपको, आगे देखिए गौर से, सेम कॉन्सेप्ट will shall का, इसका भी छह बनाना है, इसका भी छह बनाना है, इसका भी छह, इसका भी छह, इसका भी छह, सबका छह छह। जब हमने कहा he will be a good student, है ना, अब नेगेटिव बनाना है ही will not be, ध्यान देना नॉट कहाँ लगाते हैं यहाँ पे, he will not be a good student, है ना, यहाँ पे will he be a good student. तो जब तक आपको बोलना नहीं आएगा, मैं लिख कर दे सकता हूं, टोटल हमने छह लिया, एक दो तीन चार पांच, आप दे भी ले लीजिए, आप एक लीजिए और छह बनाइए। छह बनाना समझ में आ रहा है मैं क्या बोलना चाह रहा हूं? आपको छह बनाना आ रहा है। जैसे हमने बोला, मान लेते हैं कि I am a student, I am not a student, am I a student, am I not a student, why am a student, why am not a student. हमने बोला I go, I don't go, do I go, don't I go, why do I go, why don't I go. तो ऐसे आपको छह बोलने हैं। एक सेंटेंस पॉजिटिव लिया, उस पॉजिटिव को छह बनाने हैं। उसी तरह से छह लिया सब्जेक्ट और छह लिया वर्ब और छह छह भर गए तो सिक्स इंटू सिक्स पावर थर्टी सिक्स, तो थर्टी सिक्स सेंटेंस बोलना है। एक्चुअली ना अभी आप ढूंढोगे पार्टनर बोलने के लिए तो आपको नहीं मिलेगा। अभी आपसे लाइक क्यों करवाता हूं, शेयर क्यों करवाता हूं, ताकि आपको दोस्त मिल जाए, दस लोगों से बात करने के लिए मिल जाए, और वो बात करवाऊंगा, सारे बच्चों को नंबर दूंगा, सारे बच्चों से बात करवाऊंगा, तब जाकर के एक साथ बुलवाऊंगा तो बोलने का अलग सा मजा आएगा। जल्दी से देखो आगे। अब देखो एक सेंटेंस है, वह तुम्हारा, अब थोड़ा सा वहां तो मिल गया, अब थोड़ा सा टेस्ट कर लो अपने आप को, वह तुम्हारा बाल भी बांका नहीं कर सकता, बताओ इसका आंसर। अब थोड़ा सा एक सेंटेंस सिखा दूं कुछ, ताकि जो बोल चाल में तुम बोलते हो, जो डेली यूज में बोलते हो कि वह तुम्हारा बाल भी बांका नहीं कर सकता, ऐसे तुम डेली यूज में बोलते हो, बताओ इसका आंसर, जवाब दो फटाफट जल्दी से, इसका आंसर दीजिए। रोशन कुमार, इसका आंसर बताइए आप लोग फटाफट जल्दी से, क्योंकि हर दिन मैं पांच सात सेंटेंस लेकर आऊंगा और आपको फ्रेजल सिखाऊंगा। यहां पे सिखाऊंगा बाल भी बांका नहीं कर सकता। तो फटाफट देखिए, ऐसे सेंटेंस को, फ्रेज को आपको याद रखना है। जब फ्रेज याद रखेंगे तभी आप बेहतर बोल पाएंगे, तभी आप बेहतर कर पाएंगे। तो जल्दी से एक बार बताइए इसका आंसर फटाफट। I am waiting your answer. Abu Takla, Haseen, बताओ, दीपांशु राजपूत, रणबीर, दीपक कुमार, दीपक, दीपांशु राजपूत, गुड इवनिंग सारे बच्चों को नमस्कार, गुड इवनिंग। बताओ Deepanshu, Dharmendra sir, sample boy, Nexon भी बताइए, पबजी, सब लोग नाम बताइए फटाफट से। जय सिंह, यदुवंश, आंसर बताओ इसका क्या हो सकता है? समझ में नहीं आ रहा। अच्छा, समझ में आज नहीं आ रहा है, मुझे लग गया था कि थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन है, मुझे आसान काम करना होगा।
इसका मतलब मुझे और बेसिक से चलना पड़ेगा। मैं समझ रहा था कि आप लोग थोड़ा समझ जाएंगे मेरे स्टाइल को, लेकिन नहीं समझ पा रहे हैं, मतलब और नीचे से चलना पड़ेगा मुझे, बिल्कुल और नीचे से चलना पड़ेगा, बिल्कुल पेंदी से। तो पेंदी से देखो तुम्हारा बाल एक्स्ट्रा दिया हमने, he won't be able to touch your, है ना, तो he won't be able to touch your body, वह तुम्हारा बाल भी बांका मतलब तुम्हें छू भी नहीं सकता, यानी वह तुम्हें छू भी नहीं सकता। He won't be able to touch your body. पढ़ने के बाद थोड़ा सेंटेंस पे कर लेते हैं काम, ताकि सेंटेंस भी बोलना आ जाए। कम से कम दो चार बार बोलोगे तो टिप ऑफ द टंग तो आ ही जाएगा ना, तो आ जाएगा। क्या कहा, he won't be able to touch your body. जल्दी से देखो, आपको ऐसा करना शोभा नहीं देता, ऐसा करना शोभा नहीं देता। ऐसे सेंटेंस को बार बार पढ़ो ताकि वो बोलचाल में काम आ जाए। फटाफट शर्मा, तुलसी, बताइए जल्दी से इसका आंसर बताइए। ऐसा करना, आपको ऐसा करना शोभा नहीं देता। हम लोग डेली यूज में बोलते हैं इस तरह सेंटेंस को, और अब मौका आ गया बोलने का। Yes, I am waiting your answer, फटाफट। यस, कौन कौन बच्चे हैं? लाइक शेयर रुकना नहीं चाहिए, like share subscribe, like share subscribe रुकना नहीं चाहिए। सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, घंटी बजा लो, क्योंकि रोज आऊंगा सिखा कर जाऊंगा। शेयर इसलिए ताकि दोस्त बना सको, और लाइक इसलिए मेरा हौसला बढ़ सके और आप भी पढ़ सको साथ साथ, पता चले कितने बच्चे साथ पढ़ रहे हैं। जल्दी से, I am standard, अच्छा एट स्टैंडर्ड, जितने बच्चे मेरे छोटे बच्चे हैं सबको नमस्कार, बहुत सारे बच्चे हैं। जल्दी से बताइए, आपको ऐसा करना शोभा नहीं था। बहुत सुंदर, जिन्होंने बताया है it won't be modest for you to do so, to do so ऐसा करना, to do so it won't be modest, यानी आपको मॉडेस्ट का मतलब एक क्या हुआ, मॉडरेटी में लाना, यानी आपको ऐसा करना। सो ये फ्रेजल यूज है जिसको आपको याद करना है, ये ध्यान देना है। अगला बोलो, सब पैसे का खेल है। अक्सर हम बोलते हैं लाइफ में सब पैसे का खेल है यार, तो जरा इसका करके देखिए, बना के देखिए फटाफट से। सब पैसे का खेल है, जल्दी से, सब पैसे का खेल है, बन जाएगा आपसे, कोशिश करो, भटको मत, क्योंकि मैं वो कैब भी लेकर आया हूं, क्लास भी लेकर आया हूं, भटको मत, सब पैसे का खेल है, बनाकर देखो जल्दी से। राजू कुमार पल जी सर, ये सब फ्रेजल यूज है बेटा, एक बार पढ़ना है राजू। अक्षय सिन्हा, जल्दी से पढ़िए, बोलिए इसको फटाफट। सब पैसे का खेल है, क्या बनेगा? सब पैसे का खेल है, जल्दी से, सब पैसे का खेल है, all depends on money, simple सा, बहुत बच्चों का अच्छा जवाब था। ऑल, ऑल मतलब सब, डिपेंड्स ऑन मनी, सब पैसे पर डिपेंड है, यानी सब पैसे का खेल है। फ्रेजल यूज है, एक बार सीख लेंगे तो आपको बोलने में अच्छा लगेगा, सुनने में अच्छा लगेगा, सब पैसे का खेल है। फटाफट जल्दी से, कुछ ना कुछ बात तो जरूर है। अक्सर हम बो-, दिन भर में बोलते हैं, spoken में ना कुछ सेंटेंस को दिमाग में रखना पड़ता है, spoken करने के लिए दिमाग में रखना पड़ता है। हम अक्सर बोलते हैं कुछ ना कुछ बात तो जरूर है भाई, कुछ ना कुछ बात तो जरूर है। तो बताओ यास्मीन, शाहिद, आदित्य, आदित्य बनाओ इसको, अबू, Jayaprakash, all depends on money हो गया बेटा जयप्रकाश, अगला बनाइए। कुछ ना कुछ बात तो जरूर है, यस, समथिंग स्पेशल। अच्छा जवाब अच्छा दे रहे हैं बच्चे। Sir love you sir, smart लग रहे हो सर, गॉड ब्लेस यू। ये सब आपका प्यार है कि आप स्मार्ट देख रहे हो मुझे, और बहुत अच्छा तैयारी चल रहा है, सब कुछ ना कुछ बात जरूर देखिए फटाफट। Something or the other is sure, something or the other is sure, कुछ ना कुछ बात तो जरूर है। Something or other is sure, something or other is sure, मेरे साथ दोहराना है। अगली से, तुम पागलों से कम थोड़े ही हो, तुम पागलों से कम थोड़े ही हो। फटाफट देखो, तुम पागलों से कम थोड़े ही हो, जल्दी से इसका आंसर देखो। तुम पागलों से कम थोड़े ही हो, यह फ्रेजल है you are not less than fool, यानी तुम बिल्कुल बेवकूफ हो। You are not less than fool, you are not less than mad. Fool की जगह पे आप एम ए डी मैड का भी प्रयोग कर सकते हो। You are not less than fool, यानी तुम पागल से बिल्कुल कम नहीं हो। You are not less than fool. अगला देखो जल्दी से, चल चल ज्यादा भाषण मत झाड़। हम लोग बोलते हैं ना किसी को, कोई कायदा बोल रहा है, गुस्सा में बोलते हैं चल चल ज्यादा भाषण मत झाड़, यानी कोई बोलता रहता है, उपदेश देता रहता है, हम लोग क्या बोलते हैं, चल चल भाषण मत झाड़। तो ये सेंटेंस है जो डेली यूज में आपको याद करके बोलना है, समझ के बोलना है, ताकि आपकी पर्सनालिटी औरों से अलग दिखे। औरों से अलग दिखने के लिए आपको थोड़ा सा ऐसे फ्रेजल जानने पड़ेंगे को क्या होता है, इसलिए भटकना नहीं है, भटको मत, इसको फटाफट इससे चीज को स्क्रीनशॉट लेकर रख लो कि चल चल ज्यादा भाषण, है ना, गो गो मतलब चल चल, गो गो चल चल, डोंट, है ना, डिलीवर स्पीच, कितना आसान है, डोंट डिलीवर स्पीच, चल चल भाषण में, है ना, बहुत सिंपल है, लेकिन सेंटेंस का सेंस नहीं बन पाता तो हम लोग नहीं बोल पाते। अगला देखो, जैसे तुझे कहने का क्या अधिकार है, फटाफट देखो, तुझे कहने का क्या अधिकार है, फटाफट, तुझे कहने का क्या अधिकार है, फटाफट बताओ बेटा, तुझे कहने का क्या अधिकार है, सेंटेंस बनाइए। यस, मैं सारे बच्चों का पढ़ रहा हूं। तुझे कहने का क्या अधिकार है, फटाफट देखिए क्या कहते हैं। तुझे कहने का, इसको स्क्रीनशॉट लेकर रख लेना है। तुझे कहने का क्या अधिकार है, इंग्लिश का बेसिक क्लास, बिल्कुल दूंगा बेसिक, मुझ समझ गया, लेकिन आज दिया हूं what gives you right, what gives you right, ठीक है, अब समझिए बात को, व्हाट गिव्स यू, तुझे कहने का क्या अधिकार है। मुझे बताइए कि आप सबों को थोड़ा सा और बेसिक चाहिए, बिल्कुल बेसिक चाहिए, जड़ से चाहिए, है ना। मतलब मुझे जैसा लग रहा है कि जितने बच्चे भी पढ़ रहे हैं spoken करने के लिए, मुझे लग रहा है थोड़ा सा और नीचे मुझे चलना पड़ेगा, थोड़ा सा और बिलो से काम करना पड़ेगा, थोड़ा सा और नीचे स्तर पे काम करना पड़ेगा। एक्चुअली एक काम और बताता हूं आपको, मुझे बताइए क्या आप सबों के पास dsl का इंग्लिश का किताब है जो दस बारह किताब मैं देता हूं, वो सारा किताब है आप सबके पास? क्या आप सारे बच्चों ने Krantikari English ऐप डाउनलोड किया है? नहीं किया है? तो ये पहले समझिए बात को। सबसे पहला चीज पढ़ने के लिए आपके पास नोट्स होना बेहद जरूरी है। नोट्स के लिए आपको dsl के सारे Books चाहिए। तो जो नंबर चल रहे हैं ना, इस नंबर पे आप एक बार फोन कर लीजिए और Books अपने पास घर मंगा लीजिए। Krantikari English ऐप डाउनलोड कर लीजिए। जहां भी दिक्कत हो, बेसिक से पूरा पढ़ना चाहते हो तो एक बार ऐप डाउनलोड कर लो। और मैं क्लास में कल से भी आऊँगा ना, तो थोड़ा सा आपके लिए और बेसिक, क्योंकि आज मैं देख लिया आप सबों का कि बेसिक आपका थोड़ा सा ज़्यादा पुअर है, थोड़ा सा स्मार्ट काम करना पड़ेगा मुझे, बिल्कुल बेसिक से लेकर चलना पड़ेगा, बिल्कुल जीरो से चलना पड़ेगा। इसका मतलब हुआ कि आज ये सब जितने सेंटेंस मैं दे रहा हूँ ये सब किसी काम के नहीं, ये सीधा आपको जो है मुझे करना पड़ेगा बिल्कुल बेसिक बात, बिल्कुल, क्योंकि मुझे लग रहा है कि आप सब आंसर नहीं दे पा रहे हैं, तो बिल्कुल बेसिक से मुझे काम करना पड़ेगा बिल्कुल। और हालांकि देखो मैं फर्स्ट डे से जीरो से कर रहा हूं, लेकिन आज जो spoken क्लास में लेकर आया था, क्वालिटी का पोजीशन का जो पार्ट लाया था, ये बड़ा एडवांस क्लास लाया था। तो एडवांस क्लास लाया था, लेकिन आप सारे बच्चे जो हैं यहाँ पे कंफ्यूज कर गए, क्योंकि मुझे सबसे पहला काम करना पड़ेगा कि आखिर प्रेजेंट क्या है, फिर बात करना पड़ेगा पास्ट क्या है, फिर बात करना पड़ेगा फ्यूचर क्या है। यानी मुझे जो आठ स्टेप हैं, ये आठ स्टेप बाद में लेकर आऊंगा, पहले मुझे प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर को एक जड़ से बच्चों की तरह समझा दूं आपको, राइट? आप यही समझते हैं ना, आप यही चाहते हैं? एक बार जयकारा लगाओ, एक बार फिर से लाइक शेयर करके जयकारा लगाओ जल्दी से। आप सब यही चाहते हैं ना? बिल्कुल बोलो। सर्वेश मौर्य, हाँ सर, अच्छा यही सब चाह, मुस्कुराओ जरा, जरा मुस्कुरा कर मुझे बताओ। बहुत बढ़िया, God bless, God bless, God bless, good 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 good. इसका मतलब आप ये चाहते हो कि मैं एक बार बिल्कुल जीरो से आकर के, तो देखो सबसे पहले डरना मत, घबराना मत, मैं आपके साथ हूं, आप जो कहोगे वो सिखाऊंगा। आज मुझे समझ में आ गया कि आपके अंदर थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन चीज़ें हैं, तो थोड़ा सा आपको अंदर से टफ लगा, चीज़ें आपको बनने में दिक्कत हुआ, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, हम लोग इसको वापस लाएंगे और आपको सिखाने का प्रयास करूंगा। यानी आपको जो है अंदर से जो प्रॉब्लम हुआ वो बात आपको समझना है, कोई टेंशन की बात नहीं लेनी है। तो जो चीज़ें आपको प्रेजेंट की बात कर रहा है, पास्ट की बात कर रहा है, तो हम लोग क्यों ना ऐसा काम करें कि बिल्कुल जीरो से फिर से एक बार हम लोग प्रेजेंट क्या है और प्रेजेंट में कितने तरह के स्टेप्स बन सकते हैं उसकी चर्चा करके, और कितने तरह के वोकैबुलरी हो सकते हैं, बेसिक वोकैब, वह भी देख करके मैं काम करूं, राइट? तो एक बार फिर से मैं सारे बच्चों से आ, क्लास वहीं से स्टार्ट करूंगा मैं जहां से बिल्कुल होना चाहिए, और प्रेजेंट क्या है, पास्ट क्या है, तब मैं आऊँगा क्वालिटी पे। यानी कि मुझे दस दिन में फिर नहीं, फिर पूरा मुझे एक महीने का क्लास करना होगा, पूरा मंथ का क्लास देना पड़ेगा, तभी हिंदुस्तान जाएगा भाई। तो पूरा एक महीना क्लास कर लोगे आप सब लोग? ऐसी तरह जोश रहेगा सारे बच्चों में? एक महीने का क्लास कंटिन्यू कर पाओगे मेरे साथ?
आग लगा दोगे एक महीने के लिए? क्योंकि बेटा दस दिन में काम नहीं होना फिर। अगर हिंदुस्तान जागेगा तो एक दस दिन में काम नहीं होना फिर। फिर तो महीना चलेगा ये। फिर हर वीडियो देखो, फिर क्या करना है कि आपको dsl spoken पे भी जाना है। एग्ज़ाम क्रैकर जैसे एग्ज़ाम क्रैकर चैनल है उस पर जाना है, लर्निंग पे जाना है। जोश की कमी हो तो बी तूफ़ान चैनल भी देखना है। यानी आपको हर एंगल से फिर आपको मेरे साथ लगना पड़ेगा, ठीक है? तो सारे बच्चे एक बार फिर से लगिए और फिर मैं आपको आता हूं कल आपके लिए, और कल आता हूं कंप्लीट करने के लिए, बेसिक से स्टार्ट करने के लिए, ठीक है? तो मैं कोशिश करूंगा कल से बेसिक से ला करके आपको सिखाने का प्रयास करता हूं, और आप सब इस तरह से पढ़ते रहिए। जोश आपके अंदर बनाना चाहिए, जुनून बनाना चाहिए, ताकि फिर से एक बार मुझे पढ़ाने को मिलता है। तो एक बार कल आइए फिर से एक बार, और इस तरह से लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहिए ताकि जोश मेरे अंदर बना रहे। और कल मैं आकर के एक बार बेसिक से स्टार्ट करता हूं और बेसिक से पढ़ाने का प्रयास करता हूं। लेकिन ध्यान रहे, कम से कम पाँच हजार बच्चे बैठ के पढ़िए, ताकि मुझे मजा आए पढ़ाने में और मजा आए समझाने में। कम नहीं होना चाहिए। तो सारे बच्चे वादा करो कि कल से कंटिन्यू रहोगे। वादा? सारे बच्चों प्रॉमिस लिया कल से बेसिक से। फिर ये बच्चा ही नहीं बोलेगा सर बेसिक आता है, क्योंकि आज आपको हमने देख लिया कि आपको मैं थोड़ा सा एडवांस लेकर आया हूं तो आपका दिमाग उड़ रहा है, बहुत बच्चा सरेंडर कर दिए हैं। तो फिर ये वादा ले लो मेरे हाथ से कि सर आप जो कहेंगे वही करूंगा, ठीक है? Thank you much, bye bye, take care. कल से भी कमर कस के आना, फिर कंटिन्यू रहूंगा। फिर मैं नौ बजे का टाइम फिक्स कर दिया कंटिन्यू, और ग्यारह बजे भी, शाम को छः बजे कभी भी आ सकता हूं, इसलिए आप हमेशा चैनल पर बने रहिएगा और बरकरार रहिएगा, ठीक है? और लाइक शेयर सब्सक्राइब, ये तीन काम रुकना नहीं चाहिए पूरे हिंदुस्तान में। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब रुकना नहीं चाहिए ताकि घंटी ना बजे। फिर ये मत कहना कि सर मुझे मिला नहीं, नोटिफिकेशन नहीं मिला, ये सुनना नहीं चाहता मैं। कंटिन्यू रहना है, लाइव क्लास में पढ़ना, ठीक है? Bye bye, God bless you, thank you, take care.